तो बहुत बहुत स्वागत है देश के मेरे जितने Indian Navy लवर है। अभी इससे पहले मैंने आपको वीडियो बनाया कि नॉन कमीशन कैटेगरी में आपकी सबसे लो रैंक से लेकर के टॉप रैंक तक की जर्नी क्या होती है। इसी कड़ी में आपका लगातार प्रश्न था कि सर कमीशन रैंक के विषय में भी बताएं कि आखिर कमीशन रैंक जो Indian Navy की है उनका ऑर्डर किस ऑर्डर में चलता है और उनकी आखिर बैचेज और इंसिग्निया को हम कैसे पहचानें और कैसे आइडेंटिफाई करें कि आखिर हमारा कौन सा नेवी ऑफिसर किस रैंक पर है। तो आज के इस वीडियो में आपका जो बेसिक डाउट है मैं क्लियर करने की कोशिश करूंगा, तो बहुत कम समय में क्लियर इन्फॉर्मेशन आपके सामने होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। भारतीय नौसेना कमीशन रैंक की जब बात करते हैं तो सबसे लोएस्ट रैंक जो कही गई है उसे मिडशिप मैन कहा जाता है। भारतीय नौसेना में मिडशिप मैन एनडीए या आईएनए में एक कैडेट के रूप में अपना करियर शुरू करते हैं। पीओपी से पहले उनका एक टेस्ट लिया जाता है और सब लेफ्टिनेंट के पोस्ट पर प्रमोट किया जाता है। यूं तो इस रैंक के कैडेट्स को इंसिग्निया नहीं दिया जाता है, बट इस रैंक की इंसिग्निया की बात करें तो एक व्हाइट कलर की पट्टी और सुनहरे गोल बटन पर दो क्रॉस्ड एंकर रहते हैं। सब लेफ्टिनेंट या पहली रैंक होती है जिस पर ट्रेनिंग के बाद कैडेट्स को पोस्ट किया जाता है। तो आप यहाँ थोड़ा कंफ्यूज हुए होंगे कि सबसे पहले जब आप नेशनल डिफेंस एकेडमी और इंडियन नेवल एकेडमी का हिस्सा बने तो आपको मिडशिप मैन के रूप में कैडेट के तौर पे ज़िंदगी शुरू की, लेकिन जैसे ही आपका पीओपी है उससे पहले आपको एक टेस्ट लेके ऑलरेडी आपको सब लेफ्टिनेंट पर प्रमोट कर दिया जाता है। बट सब लेफ्टिनेंट ये पहली रैंक होती है जो आपके पीओपी के बाद आपको दिया जाता है। ट्रेनिंग के बाद कैडेट्स को जब पोस्ट किया जाता है Indian Navy बेस पे तो ये पर्टिकुलर रैंक होती है जहां से आपकी शुरुआत होती है। इस रैंक में इंसिग्निया की जब हम बात करते हैं तो शोल्डर और स्लीव पर सेम पैटर्न होता है जिसमें गोल्डन रंग की एक घुमावदार पट्टी होती है। आप ध्यान से देखते चलिएगा। इसे सीनियर रैंक लेफ्टिनेंट की होती है जिसकी पहचान चिन्ह दो सेम कलर की गोल्डन पट्टी होती है। एक सीधा पट्टी होता है तो दूसरे पट्टी घुमावदार उसमें होती है। ये लेफ्टिनेंट रैंक होती है। लेफ्टिनेंट सीनियर रैंक को लेफ्टिनेंट कमांडर कहा जाता है। इसके इंसिग्निया में तीन सुनहरी पट्टियां होती हैं। तीनों पट्टियों में बीच वाली पट्टी थोड़ी पतली होती है जो कि आपको दिखाई भी दे रहा होगा, और सबसे पहली घुमावदार होती है। इसे सीनियर रैंक कमांडर रैंक की होती है। कमांडर रैंक इंसिग्निया में तीन सुनहरी पट्टियां बराबर मोटाई की होती हैं और एक पट्टी घुमावदार होती है। इस रैंक के शोल्डर और स्लीव इंसिग्निया एक ही होते हैं। That mean जो शोल्डर पे होता है वही आपके जो है स्लीव पे भी सेम टू सेम इंसिग्निया आपको देखने को मिलेगा। अब बारी उस रैंक की जो अक्सर कमांडिंग ऑफिसर भी कहा जाता है। मैं बात कर रहा हूं कैप्टन रैंक की। कैप्टन रैंक की पहचान चिन्ह में चार सुनहरी पट्टी होती हैं जिसमें एक पट्टी घुमावदार कैप्टन से सीनियर रैंक होती है कमोडोर की। कमोडोर रैंक पर पोस्टेड ऑफिसर्स का काम एक या उससे अधिक जहाज़ों की कमान को संभालना होता है। इस रैंक की इंसिग्निया में काला बैकग्राउंड पर एक मोटी और चौड़ी पट्टी के साथ साथ एक सुनहरी रिंग होती है। इसके बाद आता है रियल एडमिरल। यह रैंक वाइस एडमिरल रैंक से नीचे एक दो स्टार रैंक है। रियल एडमिरल के कंधों पर प्रतीक चिन्ह में सुनहरे बैकग्राउंड पर शोक स्तंभ के साथ क्रॉस बटन और तलवार के साथ दो स्टार होते हैं। स्लीव के प्रतीक चिन्ह में भी एक पतली घुमावदार पट्टी के नीचे एक मोटी पट्टी होती है। अब इससे सीनियर रैंक यानी वाइस एडमिरल की बात करें तो यह रैंक भारतीय नौसेना की दूसरी सबसे बड़ी एक्टिव रैंक है। वाइस एडमिरल रैंक के कंधों के प्रतीक चिन्ह में सुनहरे बैकग्राउंड पर अशोक स्तंभ के साथ साथ क्रॉस बटन और तलवार के साथ तीन स्टार होता है। स्लीव के प्रतीक चिन्ह में तीन पट्टियां होती हैं, जिनमें एक पट्टी चौड़ी होती है और बाकी दो पट्टियां पतली होती हैं, जिसकी एक पट्टी सीधी और घुमावदार भी होती है। एडमिरल भारतीय नौसेना का सबसे सीनियर रैंक है। यह भारतीय नौसेना की चार स्टार रैंक है। कंधे का प्रतीक चिन्ह एक सुनहरे बोर्ड पर अशोक स्तंभ के साथ साथ क्रॉस बटन और तलवार के साथ चार स्टार होते हैं। स्लीव के प्रतीक चिन्ह में भी एक चौड़ी पट्टी के साथ तीन पतली धारियां, जिनमें घुमावदार भी एक धारी होती है। अब बात करते हैं Indian navy की सबसे खास रैंक। इस रैंक को एडमिरल ऑफ नेवी या ग्रैंड एडमिरल कहा जाता है। ये सर्वोच्च रैंक एक फाइव स्टार ऑनरी रैंक है। भारतीय नौसेना के किसी भी ऑफिसर को अब तक इस रैंक पर प्रमोट नहीं किया गया है। इसके इंसिग्निया की बात करें तो एक चौड़ी पट्टी के साथ चार पतली धारियां होती हैं, जिनमें तीन धारियां सीधी और एक घुमावदार होती है। ये थे Indian navy के ऑफिसर रैंक स्ट्रक्चर्स और उनके इंसिग्निया, जिससे आप आइडेंटिफाई कर सकें कि आखिर लोअर से लेकर के हाईएस्ट रैंक हमारे Indian navy के अंतर्गत क्या है। तो वाकई में अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे डिफेंस से जुड़े हुए इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए हमेशा बिल्कुल बेल आइकॉन दबा के रखिए। हर तरह का नोटिफिकेशन आपके पास आएगा। सोशल मीडिया पेज से भी जुड़ सकते हैं, जहां इंस्टाग्राम से आप Major Kalshi Classes के या फिर फेसबुक पेज से भी जुड़ सकते हैं, जो हमेशा आपको डिफेंस से जुड़ी हुई कुछ ना कुछ बेहतर अपडेट आपके सामने लाएगा। इसके बावजूद अगर कोई क्वेश्चन या इंक्वायरीज हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आइए, मेंशन करिए। मैं फिर से हाजिर होऊंगा एक ऐसे ही बेहतर डिफेंस अपडेट के साथ। Thank you so much, wish you good luck. जय हिंद, जय भारत।